दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए एक नया ओफर लेकर आ जुका हूँ जो कि नो डिपोजिट बोनस का ओफर है तो कैसे आपको इस बोनस को क्लेम करना है कैसे क्या करना है सारी चीज़ें जो है हम लोग वीडियो में जानने वाले हैं तो अगर आप हमारे च इसक्रिप्शन में और टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएगा आपको टेलीग्राम चैनल पे जो है लिंक पे क्लिक करना है लिंक पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का ओपन हो जाएगा start with 30 dollar bonus पे आपको click करना है और यहाँ पे अपनी country जो है select कर लेनी है तो यहाँ पे देख सकते हैं जिस भी country से आप हैं वो country आपको select कर लेना है email ID यहाँ पे enter करना है और इसके बाद आपको जो है यहाँ पे email ID enter करने के बाद password आपको दो बार enter करना है और यहाँ पे आपको टिक लगाना है और इसके बाद आपको submit पे क्लिक कर देना है submit पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे please verify your email का यहाँ पे pop up receive होगा आपको ok कर देना है और इसके बाद आपको अपना email चेक कर लेना है तो यहाँ पर देख सकते हैं email जो है यहाँ पर receive हो चुका है आपको email open करना है और अपना email जो है verify कर लेना है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखके आ जाएगा email verification successful go to login पर आपको क्लिक करना है और आपको अपना email ID और अपना password इंटर करके login कर लेना है email और password इंटर करने के बाद login करने के बाद कुछ इस तरीके का interface आ जाएगा और इसके बाद यहाँ पर आपको welcome bonus का pop-up यहाँ पर receive हो जाएगा आपको simple सा यहाँ पर click लगाना है और उसके बाद आपको यहाँ पर get bonus पर click कर देना है और एक चीज़ आपको ध्यान देना है इसका जो welcome bonus term and condition है यह आपको read कर लेना है और मैं next video में इसका जो term and condition है सारी चीज़ें आपको बता दूँगा तो next video जो आएगी उसे आपको पूरा देख लेना है तो get bonus पर आपको simple सा click करना है जैसे आप get bonus पर click करेंगे यहाँ पर लिखके आ जाएगा please verify your identity तो आपको यहाँ पर अपनी identity verify करना है identification card जो है उसका यहाँ पर number आपको driving license अगर आपको है तो driving license जो भी आपके पाल document है वो आपको select करके यहाँ पर आपको enter कर देना है जिस document का आपने वहाँ पर detail फिल किया था अब उस document का जो photo है वो आपको यहाँ पर front and back दोनों upload कर देना है इसके बाद यहाँ पर लिखके आजाएगा verification success your identity has been verified आपको continue पर क्लिक कर देना है उसके बाद आपको अपने document का जो भी detail है आपका address आपका occupation जो भी सारी details है वो आपको fill कर देनी है और उसके बाद जो है आपको next कर देना है detail fill करने के बाद आपको confirm पर क्लिक कर देना है इसके बाद यहाँ पर लिखके आजाएगा verification success आपका account जो है verify हो जाएगा instant इसके बाद आपको create trading account पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको कई सारे options मिल जाएंगे यहाँ पर देख सकते हैं mt5 try demo standard account यहाँ पर show हो forty times id पर आपको क्लिक करना है और यहां पर आपको metatrader 5 server रहेगा आपका और USD यहां पर currency रहेगी और type जो है standard ही रहेगा आपका leverage आपको अपने हिसाब से select कर लेना है तो मैं यहां पर suggest करूँगा 100 का leverage यहां पर ले लीजिए या फिर आपके उपर depend करता है 1500 जितना भी leverage आपको ल लेना है और यहां पर आपको एक password बना लेना है आपको confirm पर क्लिक कर देना है आपका account जो है successful यहां पर बन जाएगा देख सकते हैं यहां पर account जो है open हो चुका है अब आपको simple सा जो है यहां पर cut के जो निसान देख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है और back कर देना है जुस्तों account verify होने के बाद आपको यहाँ पर उपर क्लिक करना है side menu पे और इसके बाद यहाँ पर आपको transaction का option मिल जाएगा आपको simple सा transaction पर क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर withdraw का option मिल जाएगा withdraw पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको अपना bank account का detail यहाँ पर fill कर देना है और उसके बाद अपने bank account का statement है वो आपको यहाँ पर upload कर देना है और उसके बाद submit कर देना है तो आपका जैसे ही यहाँ पे complete हो जाता है इसके बाद आपको simple सा करना क्या है आपको यहाँ पे get $30 bonus पे click करना है और उसके बाद यहाँ पे जो है यहाँ पे देख सकते हैं अभी verify नहीं हो है bank detail इसलिए जैसे ही bank account verification हो जाएगा यहाँ पे option मिल जाएगा तो यहाँ पे देख complete हो जाता है सक्सेज हो जाता है verification bank account का उसके बाद आपको यहाँ पे एक pop-up message receive होगा कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पे आपको दिखा दे रहा हूँ और इसके बाद यहाँ पे जो है आप standard account और अगर वहाँ पे account select करने के लिए बोल रहा है तो आपको जो है अपना वही पुराना वाला account जो आपने create किया है यही वाला account आपको select कर लेना है यहाँ पे देख सकते है यह जो पुराना वाला account आपने open किया था just sign up करते टाइम वो account आपको select कर लेना है अगर नए account open करने के लिए बोल रहा है तो नए account आपको open कर लेना है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ चेहिंद